भारत मता की मता की भारत मता की आज के इस सम्मेलन में मंच पर उपस्तित हमारे उत्तर प्रदेश के बहुत ही यशस्वी और लोग प्रिय जनता के दिलों में बसे हुए ऐसे हमारे मुक्यमंत्री अमानिय योगी आधित्यनाज जी हमारे अनुसुशी जाती मोर्चा के राष्ट्री अध्यक्ष और मेरे भाई श्रीलाज स्रिंगारिया जी श्रीबंडा जी जो हमारे प्रभारी हैं वी सतीज जी जो हमारे संगठक हैं हमारे पार्लिमंट्री बोर्ड के सदस्य और वरिशनेता श्री सतनाई जठ्या जी हमारे महामंत्री और अमसुचाती मोर्चा के प्रभारी श्री तरुन्चुक जी उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री और भारत सरकार में मंत्री और आप सब के लोग प्रियस आंसर मेरे भाई श्री एस्पी बगेल जी हमारे भारत सरकार में मंतरी कौशल किशोर जी मद्दे-प्रदेश के उप्मुख्य मंतरी स्रीजगदीष देवडा जी हमारे भोला सिंग जी जो महा मंतरी है श्री राम चंदर कनौजिया जी इंद्र जी बालमीकी जी हमारे दुरविजे सिंग जी सभी उपस्तित सांसद गंड विधायक गंड महापौर और यहां आगरा में 71 राय देव तुल्ले हमारे सभी वरिष्ट भाईयों और बेहनों और मीडिया के मेरे साथी यह मेरा सभाग्य है कि मुझे आज अनुसूची जाती मोर्चा के इस बड़े सम्मेलन में जहां आप सब लोग इतनी बड़ी संख्या में आये हैं उसमें भाग लेने का सभाग्य मिला है आप सब लोग इतनी बड़ी संख्या में इस कारक्रम में शामिल हुए सबसे पहले तो आप सब का हार्दिक अविननन है स्वागत है मित्रों अभी योगी जी ने आपके सामने अनुसूची जाती मोर्चा के लिए और अनुसूची जाती मोर्चा के बाध्यम से जो हमारे कारक्रम चले थे उसके बारे में जहां तक जिक्र किया तो साथ ही साथ आदर निया मोर्ची जी के निच्चत्त में जो हमारे नुशुची जाती भाईयों और बेहनों के लिए योजनाओं के बारे में भी उन्होंने चर्चा की उन्होंने आपको बताने का प्रयास किया कि किस तरीके से हमारे भाईयों के लिए, बेनों के लिए मुक्यधारा में शामिल होने के लिए किस तरीके के कारक्रम चलाए गए इसके बारे में भी उन्होंने चर्चा की है मैं यहाँ एक बात जरूर आपको बताना चाहता हूँ लंबे समय तक भारत की राजनीती को मैंने देखा है लंबे समय तक जब कॉंग्रेस पार्टी ने इस देश का शासन चलाया तो उन्होंने अपने शासन काल में हमारे दलित भाईयों को हमारे अनुसूचित जाती के भाईयों को कभी भी मानवता के द्रिश्टी से और इंसानियत के द्रिश्टी से उन्होंने नहीं देखा जब भी उन्होंने देखा तो वोट बैंक की राजनीती के ध्यान में रख करके देखा उन्होंने हमारे दलित भाईयों का अब अनुसुचित जाती के भाईयों का वोट लेने का उपकरम समझा ये इन के इन प्रकारें समाज से अलग रख करके किस तरीके से उनका उप्योग किया जा सकता है सत्ता को हत्याने के लिए इसका उपकरन बना करके कॉंग्रेस पार्टी ने आपको देखने का नजरिया बन क्याती है हम सत्ता में थे या नहीं थे हम सत्ता के नजर्दीक भी नहीं थे तब भी हम लोगों ने एक आत्ममानवाद के दृष्टी से ये कहा था कि जबतक समाज के अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्तिका भला नहीं होगा तब तक देश तरक्की नहीं करेगा यह हमने क्यावन और बावन में कह दिया हमने उसी समय कहा था कि समाज में वंचित पीडित सोशित दलित जिसको लोगों ने वोट बैंक की राजनीती से देखने का उपकरन समझा है जब तक उसको हम प्रसम पंगती में लाकर नहीं कड़ा करेंगे बरावरी का हाथ नहीं बढ़ाएंगे तक समाज आगे नहीं बढ़ सकता है यह भारतिय जन्सन और भारतिय जन्ता पार्टी ने कहा था और इसलिए कॉंग्रेस ने नहीं भारतिय जन्ता पार्टी ने अंतोदे का कारक्रम चलाया उस समय कॉंग्रेस पार्टी बोलती थी ये अंतोदे क्या होता है अंतोदे क्या होता है तो उस समय हम लोगों ने कहा था जब अंत का उदे होगा तभी भारत का उदे होगा तभी भारत किये समाज आगे बढ़ेगा इस बात को हम लोगों ने कहा था और मोदी जी ने उसी को आगे बढ़ा करके कहा सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास जब सब की चिंटा होगी जब सब के प्रयास से चिंटा होगी जब सब का विश्वास मिल पाएगा और जब सब लोग मिलकर के साथ आएंगे तभी समाज का विकास होगा इस बात को ध्यान में रखा देगा मित्रों मैं यहां पर एक बाद और आपको ध्यान में लाना चाहता हूं कॉंग्रेस के नारे हमेशा खंडित करने वाले रहे और भार्तिय जनसंग और भार्तिय जनता पार्टी का उदेश्य हमेशा हमेशा सबको समाहित करने वाला योजना लेकर के चले ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए और इसलिए हमने कहा सबका साथ सबका विक्राइब